नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे आज की इस नए वीडियो में। अगर आप भी इंडिया के टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटीज़ के साथ अपना मास्टर्स परस्यू करना चाहते हैं तो आपके लिए आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ जैसे कि ऑक्सफोर्ड ऑफ ईस्ट है, अपना इलाहाबाद विश्वविद्यालय है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय है, दिल्ली विश्वविद्यालय है, हैदराबाद विश्वविद्यालय है, जेएनयू है, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटीज़ है। तो ये इन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में अगर आप मास्टर्स करना चाहते हैं तो आज से आज से आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए कुछ नोटिफिकेशंस हैं, गाइडलाइंस हैं, मैं आपको शेयर करता हूं। तो यहाँ से आप इस वेबसाइट से P G C U E T dot Samarth dot A C dot in से अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो इनका इन्फॉर्मेशन बुलेटिन देखते हैं और आगे की आपकी जो भी प्रोसेस है उसको मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए देखिए, यहाँ पे इन्होंने सारी इन्फॉर्मेशन जो आपको जाननी चाहिए एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले उसको अपने इस बुलेटिन में मेंशन किया हुआ है। जैसे इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो 26 दिसंबर से आपका एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुका है। लास्ट डेट एक महीने आपको पूरे मिले हैं, 25 जनवरी तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। लास्ट पेमेंट जो आपका है, लास्ट पेमेंट करने की जो लास्ट डेट है वो 25 जनवरी है, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ीस क्या है? जनरल कैटेगरी के लिए बारह सौ रुपये है, जिसमें आप दो पेपर पे दो पेपर के लिए अप्लाई कर सकते हो। जैसे मास्टर्स इन हिंदी करना चाहते हो तो, और मास्टर्स इन पॉलिटिकल साइंस, किसी भी दो सब्जेक्ट में आप अप्लाई करना चाहते हो तो उसके लिए बारह सौ रुपये है। प्लस अगर आप आ, कोई एडिशनल सब्जेक्ट ऐड करना चाहते हो तो उसके लिए छः सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, ठीक है। ओबीसी के लिए एक हज़ार रुपये, एस सी एस टी के लिए नौ सौ रुपये और फिजिकली डिसेबल्ड के लिए आठ सौ रुपये है, ठीक है। तो ये है एप्लीकेशन फ़ीस। और कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस देखते हैं, जैसे कि ये सब टाइमिंग वगैरह है डेट से रिलेटेड, कब आपका एडमिट कार्ड आएगा, कब कौन से शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम होगा। तीन शिफ्ट हैं, first shift, second shift, third shift, इन तीन शिफ्टों में आपका एग्ज़ाम होने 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 वाला है, ठीक है। और आंसर की challenge, date of examination, downloading admit card, पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको दे दिया गया है, आप इसे देख सकते हैं। और भी कुछ ज़रूरी बातें हैं जो आपको जाननी चाहिए एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले, उनको देखते हैं। मैंने कुछ हाइलाइट्स यहाँ किए हैं, जैसे कि ये देखिए, एग्जामिनेशन स्कीम की बात की जाए तो एग्जामिनेशन स्कीम में क्या है, सीबीटी मोड में आपका पेपर होने वाला है, ऑनलाइन पेपर होगा, ठीक है। यहाँ पे पेन एंड कॉपी वाला पेपर नहीं है। लैंग्वेज की बात करें, मीडियम क्या होगा, तो इंग्लिश और हिंदी बाइलिंगुअल होगा, ठीक है।
Structure of question paper, question paper का स्ट्रक्चर देखते हैं। 2024 का जो एग्ज़ाम होगा उसका स्ट्रक्चर क्या है। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मैंने हाईलाइट किए हैं, जैसे कि सेकंड पॉइंट देखते हैं, there would be no general test with each paper. General test जो होता था 25 क्वेश्चंस का, वो ज़रूरी नहीं है आपके हर पेपर के साथ हो, वो डिपेंड करता है यूनिवर्सिटीज़ पे। जैसे जेएनयू में क्या है, वहाँ पे जनरल पेपर की कोई वैल्यू नहीं है, आपको जो सब्जेक्टिव पेपर होगा जिससे आप मास्टर्स करना चाहते हैं उसी का मार्क्स ऐड होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। ड्यूरेशन ऑफ एग्ज़ाम 105 मिनट, लगभग एक घंटे 45 मिनट का आपको समय मिलेगा अपने पेपर को कंप्लीट करने के लिए। क्वेश्चन टोटल कितने होंगे, 75 क्वेश्चंस होंगे। और वहाँ मार्किंग स्कीम की बात की जाए तो चार नंबर आपको मिलेंगे सही करने पर। अगर आप कोई क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका एक नंबर डिडक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो the syllabus of the question paper question paper should be available on the website. आप वहाँ से अपने सब्जेक्ट का सिलेबस डाउनलोड कर सकते हो। ये सारे सब्जेक्ट हैं, इनमें मास्टर्स, इन सब्जेक्ट से आप मास्टर्स कर सकते हो अपना, ठीक है। और भी कुछ हाईलाइट्स हैं मैं देखता हूँ। मार्किंग स्कीम मैंने बताई दी, चार नंबर सही करने के हैं, एक नंबर गलत करने के हैं। और क्या है, एलिजिबिलिटी एंड एज लिमिट्स क्या है, कोई भी यहाँ पे कोई भी आपको एज लिमिट नहीं दी गई है, कोई भी मास्टर्स कर सकता है इन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ से, उसकी एज से कोई मैटर नहीं है, कितनी भी एज आपकी हो आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और डॉक्यूमेंट को लेके एक इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे कि आपका जो डॉक्यूमेंट होना चाहिए वो एक अप्रैल 2023 के बाद का होना चाहिए, उसके पहले का नहीं, एक साल पुराना नहीं होना चाहिए। ये ध्यान देने वाली बात है। अगर आपने डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है, जैसे रिजर्वेशन के डॉक्यूमेंट है, ओबीसी वालों का है, ईडब्ल्यूएस वालों का है, तो उनका जो सर्टिफिकेट होना चाहिए वो एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, मतलब एक अप्रैल 2023 का हो या उसके बाद का हो, ठीक है। तो ये ध्यान देने वाली कुछ चीज़ें हैं जो आपको फॉर्म फिल करने से पहले पता होनी चाहिए, ठीक है। तो बाकी ये चॉइस ऑफ सिटीज़ आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेंटर्स चूज़ कर सकते हो, बहुत सारे सेंटर्स हैं, आप उनको देख लो, उसके अकॉर्डिंग आप फिल कर सकते हो। तो ये था इंफॉर्मेशन बुलेटिन CUET PG को लेकर। बाकी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में आप मेंशन कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिए और एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए, ठीक है। ख्याल रखिए अपना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। ओके।